Welcome back after the break. आजकल इतनी सारी टेंशन है, जैसे हम अभी बात कर रहे थे कि स्कैम्स की वजह से आपको हर वक्त चौकन्ना रहना पड़ता है। इसके अलावा कहीं जाना है, कहीं से आना है, बच्चों को पिक करना है, बिल्स को अदा करना है, बहुत सारी टेंशन्स आपको हेडेक कॉज करती हैं। और इसी अफरा तफरी के आलम में आप नोटिस करेंगे, वैसे तो एक ब्रांड ने कहा था कि कंधे से बोझ हटा दे, ये कंधों का बोझ कहीं जा नहीं रहा। इनफैक्ट आपकी गर्दन, आपके कंधों और आपकी कमर के, चाहे वो ऊपर का हिस्सा हो या निचले हिस्से में, आपको रेगुलर पेन महसूस होगा। इस पेन का इलाज क्या है? आप मुख्तलिफ you know test कराते रहते हैं, डॉक्टर्स के चक्कर लगाते हैं, लेकिन हमने सोचा कि हिकमत की नज़र से भी जाना चाहे कि जो टेंशन हेडेक्स हैं या फिर आपके cervical का जो पेन है उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हकीम शाह नज़ीर साहब। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
आज तो आप काफ़ी लोगों के लिए एक ऐसा ज़बरदस्त you know मेरे ख़्याल में लेके आए हैं हैक कि जिससे वो इस पेन से छुटकारा हासिल कर सकते हैं।
इंशाअल्लाह।
लेकिन हकीम साहब, इससे पहले कि हम नुस्खे की तरफ बढ़ें, मुझे बताएं ये रेगुलर जो हेडेक्स रहता है उसमें एक चीज़ जो अक्सर लोग कह रहे होते हैं कि डिहाइड्रेशन की वजह भी, यानी वजह से भी हो सकते हैं, तो पहले तो इस तरह की चीज़ों को हल करें।
हम्म हम्म। देखें, अगर हेडेक आपको रहता हो, हेडेक एक अलग चीज़ है, cervical का पेन एक अलग चीज़ है।
जी। हम्म हम्म।
और cervical के पेन में और स्ट्रेस के पेन में सिर्फ उन्नीस बीस का फ़र्क होता है।
सही।
जो अगर हेडेक आपको रहती हो बहुत ज़्यादा, इसमें माइग्रेन पेन भी होता है और आमतौर पे भी सर दर्द रहता हो, तो आप एक फूल आते हैं लेवेंडर फ्लावर, इसका आप कहवा बना के रोज़ाना रात को पिएँ।
हम्म
इसका उर्दू नाम है इस्तेख़ुद्दूस।
हम्म।
इसकी एक चम्मच सवा कप पानी में डाल के उबाल लें, कहवा बन गया। एक टाइम रोज़ाना रात को लें और जब ठीक हो जाए आप इसे रोक दीजिएगा। अगर cervical में आपको पेन हो रहा है और इसमें यह है कि जो जिसे एल, जो कि कमर के जो गर्दन के मोहरे होते हैं, इनमें गैप आ जाता है, बाज़ औक़ात इनमें जो है झटका लग जाता है, तो यहाँ पे एक वेन होती है जो दब रही होती है, जिसकी वजह से लेटते बैठते चक्कर महसूस होते हैं।
बिल्कुल सही। हम्म।
अगर लेटे होते हैं तो थोड़ी देर आंख बंद करते हैं तो यूँ लगता है जैसे ऊंचाई पे जा रहे हैं, या तो ज़मीन हिलती हुई महसूस होती है उठते बैठते उनको, और गर्दन पे खिंचाव होता है।
हम्म। या।
अगर इसमें एस वन का मोहरा अगर दब जाता है तो इसकी वजह से हाथ सुन भी होते हैं और बाज़ लोगों के पाँव भी सुन होना शुरू होते हैं। इसके साथ साथ अगर कमर पे आपके दर्द रहता है और कमर पे एल फोर और एल फाइव के मोहरे हैं वो दब जाते हैं, जिसे अर्कुल निसा का दर्द कहा जाता है, इससे कमर से पीछे पीछे टांगों में दर्द आता है।
सही।
तो इन दोनों को ठीक करने के लिए, जैसे cervical का पेन हो या कमर के मोहरों का दर्द हो, इन दोनों को ठीक करने के लिए टोटली चार जड़ी बूटियाँ आपने लेनी है।
ओके।
इसमें जो सबसे पहली चीज़ है ये अश्वगंधा है, इसे अजगन नागोरी भी कहा जाता है।
हम्म। सही।
ये इसका पाउडर है, ये हम लेंगे पचास ग्राम।
सही।
और ये है गोंद फुलाई, गोंद फुलाई, ये इसका पाउडर है, ये भी हम लेंगे पचास ग्राम।
ये है शकाकुल मुसली, शकाकुल, और ये इसका पाउडर है, ये भी हम लेंगे पचास ग्राम।
ओके,
ये है सुरंजान शीरी। देखें ये तीनों चीज़ें पचास पचास ग्राम लेंगे, ये एक चीज़ बीस ग्राम लेंगे आप, इसकी क्वांटिटी कम लेंगे क्योंकि ये कॉन्स्टिपेशन को भी तोड़ती है, बाज़ लोगों को लूज़ मोशन कर देती है।
यानी इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम होगी। ओके, यानी ये आधी क्वांटिटी लेंगे जो बाकी उससे होगा।
आधी क्वांटिटी लेंगे, ट्वेंटी ग्राम आप डालेंगे, मिक्स करके ऐसे बारीक पाउडर बना लें और एक चाय वाली चम्मच सुबह, एक चाय वाली चम्मच शाम, एक कप दूध या पानी के साथ, और ये कंटिन्यू आपने कुछ अरसा यूज़ करना है, जैसे दो तीन महीने।
ठीक है। हम्म हम्म
फ़र्क आपको पहले ही पाँच दिन में आ जाएगा, क्योंकि जो चीज़ पाँच दिन में काम नहीं करे वो पाँच साल में भी नहीं करेगी।
सही सही।
ठीक है। आप
अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इसको तब इस्तेमाल किया जाए जब आप दर्द महसूस कर रहे हैं या वैसे ही रेगुलरली आप इस्तेमाल करें?
नहीं नहीं नहीं, रेगुलरली आप जब आपको तकलीफ़ हो गई है आपको तो फिर मुतवातर रहेगी ये तकलीफ़, तो इसलिए आप इसको कंटिन्यू आप यूज़ करेंगे, इसमें नागा नहीं करेंगे।
हम्म सही।
ये डायबिटिक पेशेंट भी ले सकता है, हाई बीपी का पेशेंट भी इसे ले सकता है, क्योंकि इसमें कोई नमक नहीं है, कोई मीठा नहीं है और किसी किस्म का कोई मेडिकल आइटम नहीं है, टोटल हर्ब्स हैं ये।
यानी ओवरऑल आपकी बैक को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी कुछ प्री कंडीशंस हों, लाइक cervical के पेन के साथ साथ अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता हो, या अगर ख़वातीन ये पूछें कि अगर वो हमला हैं या नर्सिंग मदर्स हैं, क्या तब भी इन जड़ी बूटियों का वो इस्तेमाल कर सकती हैं?
ये कम ये नर्सिंग मदर ले सकती हैं, लेकिन हामला ख़वातीन जो है हमल के दौरान किसी भी किस्म का टोटका इस्तेमाल ना करें।
जी,
जो आपकी लेडी डॉक्टर आपको मशवरा देगी आप उस पर अमल कीजिए।
ना करें। बिल्कुल सही। अच्छा जी, स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए आजकल बहुत सारे कावे लोग रेकमेंड करते हैं जड़ी बूटी से रिलेटेड, और किसी ने कहा था कि आपसे ज़रूर ये पूछा जाए कि मुलेठी, ज़ाफ़रान और अदरक, इसका कावा बनाकर अगर पिया जाए रोज़ाना तो उसका कोई नुकसान तो नहीं है, और ये स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए?
हम्म हम्म। देखिए जो ज़ाफ़रान की मिकदार है वो एक बाल डालिएगा आप, इससे ज़्यादा ना डालिएगा।
जी। हम्म
बाज़ लोग चुटकी डाल देते हैं जो कि गलत है, बहुत गर्म हो जाता है ये।
हम्म हम्म
तो मुलेठी आधे इंच का टुकड़ा और ज़ाफ़रान जो है वो एक बाल के बराबर, और इसमें हो सके तो आप बनफशा के पत्ते भी डाल लें आप, तो इंशाल्लाह स्ट्रेस लेवल भी नीचे आएगा और अगर किसी की हो वो भी दूर हो जाएगी आप।
सही सही, बिल्कुल सही है। और मुलेठी का और इसको लेने का रोज़ का कोई नुकसान तो नहीं है?
नहीं कोई नहीं कोई नुकसान नहीं है, एक टाइम रोज़ाना ले सकते हैं ये आप।
ठीक हो गया।
आमतौर पे आपने देखा होगा फैटी लीवर लोगों को हो जाता है, इसकी वजह से जो है मुंह का जायका भी कड़वा कड़वा महसूस होता है।
हम्म सही।
तो जिन लोगों को भी फैटी लीवर की प्रॉब्लम रहती हो वो ऊँट कटारा बूटी, मकोदाना और लेमन ग्रास, इसका कहवा बना के एक टाइम रोज़ाना पिएँ और दो महीने बाद अपना दोबारा से आप चेकअप करवा लें, अल्ट्रासाउंड करा लें, आपको इंशाल्लाह नुमाया फ़र्क मिलेगा।
हम्म अच्छा, एक और चीज़, यानी वैसे तो इलाज लोगों का चल रहा होता है, लेकिन आ, बहुत सारी ख़वातीन ने, आपने किसी वक्त शायद पीसीओएस के लिए भी कोई कावा बनाया था, तो वो उसकी बार बार फरमाइश आ रही है कि बताया जाए कि और उसके फ़वाइद क्या हैं, क्या उससे हार्मोनल बैलेंस की तरफ हम जाते हैं, क्या ये Symptoms को रिलीव करता है, क्या ये मर्ज़ को ही ख़त्म कर देता है?
जी
ज़रा प्लीज़ इस बारे में बताइएगा।
देखिए ये मर्ज़ को पीसीओ पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम कहलाता है। ये इसका कहवा नहीं होता, इसका सफ़ूफ होता है इस्तेमाल करने के लिए।
जी। हम्म
और इसमें यह है कि जो इसकी अलामात होती हैं, नाफ के नीचे नलों में खिंचाव महसूस होता है और हार्मोनल डिसबैलेंस हो जाते हैं, जैसे एफ एस एच, प्रोलेक्टिन और एल एच, ये डिसबैलेंस हो जाता है, जिसकी वजह से औलाद भी नहीं हो रही होती है।
हम्म। सही।
तो इसमें पानी के बबल्स भी बनते हैं, बाज़ लोगों को फेब्राइड बनती है, बाज़ लोगों को चॉकलेट सिस्ट बनती है। इसमें डर, खौफ, घबराहट, बेचैनी भी बहुत ज़्यादा रहती है। तो उसको ठीक करने के लिए आपने लेना है गुल पिस्ता, लूत पठानी, गोखरू, तीन चीज़ें, गुल पिस्ता, लूत पठानी और गोखरू, ये 50-50 ग्राम लेके मिला के बारीक पाउडर बना लें।
हम्म। हम्म।
एक चाय वाली चम्मच सुबह, एक चाय वाली चम्मच शाम, एक कप दूध या पानी से, चाय खाने से पहले या बाद में ले लें, कोई हर्ज नहीं है। साथ में अरके मक्को पिएँ, आधा कप सुबह, आधा कप शाम। तीन महीने कंटिन्यू यूज़ करना है। मखसूस अयाम के दिनों में इसे रोक लें। फार्मी चिकन का इस्तेमाल ना करें। इंशाल्लाह तीन महीने बाद आप अपना अल्ट्रासाउंड कराइएगा, आपको पीसीओ नील मिलेगा।
ज़बरदस्त। एक छोटा सा सवाल मुझे बताएं कि अक्सर जब हम इस तरह का नुस्खा देते हैं तो लोग तो ही सवाल कर रहे होते हैं, क्या इसकी तासीर गर्म है या सर्द है बॉडी के लिए? तो ख़ास तौर पे अगर पीसीओएस की बात की जाए, ये आज का भी जो नुस्खा था, क्या इसकी तासीर हमारे जिस्म पे गर्म है या ठंडी है?
ये नहीं, ना गर्म है ना ठंडी है, ये मोतदिल होती हैं।
ओके,
और ये वो चीज़ें हम ला कर बताते हैं ऑन ईयर खड़े हो गए, जिनके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हैं।
सही सही। बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन एक दफ़ा फिर भी अगर आपकी कोई एग्जिस्टिंग हेल्थ कंडीशन है, ब्लड प्रेशर हाई है, किसी और दवा का आप इस्तेमाल कर रहे हैं, थायराइड का आपका ट्रीटमेंट चल रहा है, तो तमाम चीज़ें एक दफ़ा अपने मुआलिज को ज़रूर बता दीजिए।
अच्छा, एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जैसे आप ये स्कैम की बात आप कर रही थी, कुछ लोगों ने हमारी मॉर्निंग शोज़ पे जब हम आते हैं ना आप लोगों के पास, इनकी वीडियोस लेके, जैसे हमने किसी मर्ज़ की तशरीह की है और जब हम बनाने लगते हैं तो वो कट करके अपनी प्रोडक्ट ला के रख लेते हैं, उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है।
जी जी हाँ जी। हम्म। हाँ,
प्लीज़ वीडियो कॉल करके देख लिया करें कि मैं ही हूँ या कोई और है। आप लोग पैसे भेज देते हैं उन लोगों को।
एग्जैक्टली। वैसे दिस इज़ सो ट्रू कि कई दफ़ा आपका जब जिस भी मर्ज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं या एलोवेरा के फ़वाइद के बारे में बात हो रही है और उसके बाद जी एलोवेरा का कोई कैप्सूल है या कोई चीज़ है, वो हमारे इंट्रो के बाद चल रहा होता है, हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है और ना हम इसकी गारंटी लेते हैं।
<laughs> नहीं नहीं, ताल्लुक नहीं है।
प्लीज़ अपनी ड्यू डिलीजेंस ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया हकीम साहब मौजूद होने के लिए।